चलिए आज बनाते हैं कुंदरु की बहुत ही टेस्टी सब्जी और मैं बहुत आसान तरीके से आपको बताऊंगी और आपको बहुत पसंद आएगा। और ये रोटी पराठे के साथ ये सूखी सब्जी बहुत ही टेस्टी लगती है। चलिए बनाना शुरू करें। तो फ्रेंड्स, मैंने ले लिया है आधा केजी ये कुंदरु है और मैंने दो आलू ले लिया है, अच्छे से वॉश कर ले लिया है। इन्हें हम काट लेंगे इस तरह से, बीच में काट कर दो हिस्सा कर लेंगे। आप चार भी कर सकते हो, आगे का पीछे का हटा के फिर इस तरह से काट करके सभी को इस तरह से काट लेंगे। ये देखिए, हमने सभी को काट के तैयार कर लिया है और साथ में मैंने आलू दोनों दो आलू लिया था, दोनों आलू को छील के अच्छे से काट के पानी में डिप कर लिया है और अभी सब्जी बनाएंगे। सबसे पहले हम कढ़ाई में डालेंगे ऑयल और ऑयल डालने के बाद जैसे ही ऑयल गर्म हो जाए तो हम जो कुंदरु काट के रखा है इन्हें हम फ्राई कर लेंगे। इस तरह से इन्हें अभी हम पका के तैयार कर लेना है। कुंदरु थोड़ा लाल लाल मैं लेके आई मार्केट से, आप हरा हरा लेके आइए। तक हमारा कुंदरु कुक हो रहे हैं तो हम प्याज, अदरक, लहसुन एक चॉपर में डाल देंगे और साथ में डालेंगे हर हरी मिर्च और इन्हें ऐसे छोटे छोटे टुकड़े करके डालेंगे और चॉप कर लेंगे ये सब्जी के लिए। ये देखिए, सब्जी हमारा अच्छे से कुक हो गया है, हम अभी निकाल लेंगे। इन्हें कुक करने के लिए आठ से दस मिनट लग गया है और इन्हें हम 80 टू 90 परसेंट कुक कर लिया है। अभी दूसरे कढ़ाई यूज़ करेंगे और इसमें सब्जी बनाएंगे। तो मैंने ले लिया है दूसरे कढ़ाई और इसमें डाल दिया है दो चम्मच सरसों का तेल। सरसों का तेल में सब्जी बहुत ही टेस्टी लगता है। और जीरा डाल देंगे, एक तेज़पत्ता डाल देंगे और ये चॉप किया हुआ प्याज, अदरक और हरी मिर्च। तो हम इन्हें डालने के बाद अच्छे से भून लेंगे और भूनने के बाद हम इसमें आलू को सबसे पहले अच्छे से भून लेंगे। तो मैंने हल्का ट्रांसलूसेंट होने के लिए रखा था, तो आलू आलू डाल देंगे। आलू डालने के बाद आलू को प्याज और अदरक लहसुन के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके इन्हें ढक के थोड़ा सा कुक होने देंगे। तो थोड़ा सा नमक डाल देंगे, ये जल्दी कुक हो जाएगा। नमक मैं एक ही बारी में डाल रही हूँ पूरे सब्जी के लिए, तो कवर कर देंगे और दो तीन मिनट के बाद इन्हें फिर इस तरह से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से अलटते पलटते जैसे आलू कुक हो जाए तब तक हमें कुक करना है।
अभी हम मिलाएंगे फ्राई किया हुआ कुंदरू और कुंदरू डालने के बाद अच्छे से आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। एक दो मिनट के लिए हम कुक कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे सूखा मसाला। अभी हम इसमें खाली नमक डाला हुआ है। सबसे पहले हल्दी पाउडर डाल देंगे, लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। लाल मिर्च पाउडर आ, मैंने दो टीस्पून डाला है और आप अपनी पसंद के अनुसार डालें, मिर्च जैसे पसंद करते हैं। धनिया पाउडर डाल देंगे और एक टीस्पून डाल दिया मैंने गरम मसाला और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हम टमाटर नहीं डाल डाल रहे हैं क्योंकि ये कुंदरू का टेस्ट ही थोड़ा सा खट्टा है, तो इसीलिए टमाटर डालने की ज़रूरत नहीं है। तो हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और सारी सब्जी नाइन्टी परसेंट कुक है तो दो तीन मिनट के लिए ही कुक करेंगे ढक के। तीन चार मिनट के लिए हमने अच्छे से कुक कर लिया है और दो तीन बार मिक्स कर लिया है। और ये देखिए सब्ज़ी हमारा बनकर तैयार है। ये सूखी सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी लगता है और बनाना बहुत इजी है। इसमें डाल देंगे हरा धनिया और सर्व कर लेंगे। सब्ज़ी हमारा बनकर तैयार है। इस सब्ज़ी को रोटी और पराठे के साथ बहुत ही टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स आप ज़रूर बनाइए, आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्ते, बाय बाय।